अब कभी नई छूटेंगे आपके फेवरेट इवी शोज जी फाइड के साथ बिलकुल फ्री क्या करें थी उन गुंडों के आने से जस्ट पहले मैं क्या है यह घर छोड़के जा ली थी अब करें आप अब आप टल चुकी तो आप मुझे भी घर चोड़के चले जाना चाहिए एक से किन तुम घर चोड़के जारी थी बिना मुझसे बात किये बिना मुझसे मिले इति इतना बड़ा डिसिजन ले ले लिए बतल बगगत ये गुंडे यह नहीं होते तो तो तुम तो जा चुकी होती है इतनी बड़ी बात हाफ सब को बता दी मुझे किसी ने बताई क्यों नहीं बिठा हम से का पूछ रहा है जब तु बाहर जा रहा था तो हमने तुछ से पू गर जा रही है या बजार जा रही दई पकोड़े खाने के लिए हम तो तब बहार आए ना जब ने नंदू की चीक सुनी तो हमें का मालूम कि उसके पहले का खिचडी पकाई है इन लोगों ने तो मतलब तुमारा प्लान यही था कि तुम साइलें प्लीज कर से चली जाओ बिना किसी को बताए नहीं आशिश नहीं था मैं बस यह चाहती थी कि नंदिश को ना पता चले कि मैं घर चोड़ के जा रही है रो रो के बुरा हाल कर देता हूं मैत्री प्लीज अपना दिमाग कांगे उसकी मासी प्लीज यार तुम अपना दिमाग चलाना बंद करो प्लीज और खर केंदा चलो चलो अंदर नहीं आशिश क्यों मैं इस घर से जाने का डिसिशन ले ली आया अशिश तू ले लिया है तू ले लिया है दुमारा घर में नहीं आऊंगी क्यों नहीं आऊगी हां मैत्री तुम्हारी ना हर बार जिद नहीं चलेगी चुपचाप अंदर चलो और बैग मुझे दो चुड़ो मेरा बैग चोड बहुत सुन ली तुमारी चोड़ो से अशिश दिस नौट ड़ अधरी बैग अंदर आ गया है चांती से अंदर आ जाओ इस सबरदस्ती है अशिश मुझे जाना है मैं जाओंगी वाह अशिश ये की तुम्हें समझदारी वाली बात झाल